सामान यह से यह कारिकम मुंबई में होते हैं और इसके कारण इस प्रकार के कारिकम को और्गनेज करने का भी मुंबई का सुभाव है और ओडियन्स को भी आदत है लेकिन मैं सुभाज जिखा आभारी हूं कि उन्होंने इस कारिकम के लिए गुजरात को चुना अंदाबाद को चुना अगर एक बार आप अंदाबाद में सफल हो गए तो फिर आपकी डाड़ी करी रुपती नहीं हम अंदाबादों का पहचांब है सिंगल्स है डबल जर नहीं और यह आपका छेटर ऐसा है कि जिसम हर को अपने इंवेस्टमेंट का कुछ लगे रिवर्ट चाहता है और इसलिए रुपिय की कीमत क्या होती है रुपिय का महादमे क्या होता है तो शायद एंदाबादी से अधिक कोई जानता नहीं है और हमारे इंदाबादियों के दिए इस पुखा के छुटकुणे भी बढ़े हुए है काफी तो उस शहर में फाइनेंशल वर्ड के लोगों का इस पकार से एकत्राना इस समारों को यहां संपन्द करना लग पिर एक बार जिदूप के सभी मित्रों का दन्यवाद करता हूँ आप लोगे इस विशे के काफी जानकार भी है और चिंतिद भी है अगर फानेंशल मार्केट और तेजी में होता तो शायद आज के समारों में तालिया भी ज्यादा बसते लेकिन मैं देख रहा हूं मुस्किन से तालिया बजलेगी और इसका मूल कारण मार्केट किस्थिदी है अगर मार्केट किस्थिदी अच्छी होती तो शायद आप भी बड़े उमंग से भरे हुए होते हैं और मार्केट किस्थिदी अच्छी नहीं है इसके लिए आप सुबह साम एनॉलिसिस करते होगे आप सोचते भी होगे यार कुछ सिर्भी होय स्तिति से भार में कि याक कि सटमन मन में चलता है कि वह सही है कि देश की आप जिक स्तिती बहुत ही चिन्ता जबग है किसी भी देश के जीवन में उतार चड़ाओ तो आपे कभी अच्छी स्थिती भी आती हैं कभी बुरे दिन भी आते हैं कभी हम टॉप पर भी होते हैं तो लोग पर भी पहुंच जाते हैं लेकिं कि निकी निधायक जब आत्मविश्वास खोड़ चुके होते हैं तो यह लॉप स्था कॉंफिड़ेंस वो निर्डे ने कर सकते हैं उन्होंने निर्डे करने का सामर्थ हो दिया कभी को भी देश में चर्चा होती है कि चुनाव बहुत जल्दी आए जाएगे समय पर चुनाव नहीं होंगे तो मिछ से कुछ लोगा ने बात की थी मेरे गार देखे भई चुनाव जल्दी भी अगर आने है तो सरकार को मिरने करना पाए जो नव साल में को निर्डे नहीं कर पाए वो मिरने कैसे कर सकते हैं तो आप मानके चलिए कि मजबूरन स्थितियां जहां जाएगी जाएगी को ले जाने वाला नहीं है कोई दिशा करने वाला है को निर्डे करने वाला है और सवा सो क्रोड का देश इस स्थिति में जब होता है तब हर प्रकार की संकट अपने आप बढ़ते चलेगा है अब आज देखिए आप रूपिय की कीमत जिस तेजी से घीद रखी और कभी कभी को लगता है कि दिल्ली सरकार और धूपिय के बीच में कंप्टिशन चलेगा है किसकी आबरू तेजी से घीद्टी चली जा रहे है कौन आगे जाए इसकी कंप्टिशन चाहिए कि देख जब आजान हुआ तब एक डॉलर एक रूपिय के बारा था एक रूपिय में एक डॉलर पित्ता था जब अटल जी की सरकार थी अटल जी जब पहली बार सरकार बनाएंगे तब तक मामला पहुंच गया था फोर्ती टू रूपिस तब और अटल जी ने जब छोड़ा तब थोर्टी फोर पर पहुंचा था चार कुटिशप में फरकार लेकिन इस सरकार ने और अर्थशास्त्री पुद्धान मंत्री के टालकंड में यह साथ रूपिय पर भूप गया है मित्र इसकी बू अगर थोड़ा इतिहास के और नजर करें आप तो इस अर्थिक जगत के दुनिया से जोड़े वियो लोग हैं हिंदुस्तान 1200 साल की गुलामी के बाद जब 15 अगर्स 1947 जब आजाब हुआ था 1200 साल की गुलामी के बाद जब यह देश आजाब हुआ उस समय उसके पास प्रिटिस गवर्णमेंट से वन थाउजन मिलियन पाउंड लेना उधार था याने हम लेंदार थे प्रिटिस गवर्णमेंट करजदार थी सेकेंड वर्ण में भारत से जोगुद भी गया था वो कर्थ ब्रिटिशन तो हिंकुस्तान के ठुकाना था यहने 1200 साल की गुलामी के बाद भी आजाधी का प्रारम था आर्थिक संकर से नहीं हो आर्थिक संपन्नता के साथ है इतना ही नहीं है विदेशों से कर्द लेने का प्रारा था पंडित नहरू ने कि आजाधी के कुछी समय पर फॉर्स फाल्य अपना आया विदेशों से कर्द लेना से और तब वर्ड बैंक का स्वतमत रूप नहीं था अमेरिकन गवर्रमेंट की इच्छा से करते हैं और उस समय पंडित नहरू के जवाने में पहली बार कर्ज लिया गया आज जरूरत है उस बात को समझने की कि जब वो पहली बार कर्ज लिया गया उसमें दो शर्त थी कि आज हम डॉलर हमारा साथ रूपिये पर क्यों बिखता है उसका जवाब वहां मिलगा है दो शर्त थी एक शर्त यह थी कि वो जो अमरिकाने पैसे दिये हैं उन पैसों का उप्योग कि हिंदुस्तान की जो रिशर्ट स्कॉलर है उसकॉलर को अमरीका में पढ़ने जाने के लिए अगे सकॉलर सिस्के रुपे उप्ये खर्च में आप जीतना पुद्धि माने का पार अमेरिका ने पीर अपते जो चुने वो स्कॉलर और कि वो स्कॉलर पढ़ेंगे कहां अमरिका में पैसे को सब्सक्राइं को कर्ज वे दिये हैं। पैसे मतलम हिंदुस्तान आजाब ताकि वो गीत अमेरिका के गाएं इस प्रकार का पहला प्रयास हो और दूसरा नेरा किया था कि यह रुपिय तब देंगे कि जब आप रुपिय की कीमत कम करो दें और उस लोग नेने के कारण पंडित नहरों के समय में पहली बार रुपिय की ताकत कम और वो सिल्सिला चलता है मित्रक कोई भी देश गलब निक्लों की कारण जाकर के कहां कहां गिरता है उसका हम अंदाज कर सकते हैं मैं आज भी माता हूं भारत जैसा देश सारे धुनिया की नजर हिंदुस्तान पे अगर एक बाजार के तौर पर हो तो यह देश अगर बाजार बन करके रह जाए तो यह देश कभी भी आर्थिक सब्सक्राइब कर सकते हैं कि पुर्ण विश्व अपना मां हिंदुस्तान के अंदर है जितनी बड़ी मात्रा में दम कर सकता है करना चाहिए इतना बड़ा कंजिनर मार्केट अवेलेवल है अगर यह सिल्षणा चलता रहा है और देश का इंपोड बढ़ता ही गया बढ़त सब्सक्राइब करना नहीं देर की आर्थिक स्थिति कहा जाकर करते हैं कि मित्रवाज जिस तेजी से इंपोर्ट बढ़ता है और एक्सपोर्ट में हम पहले से भी जी क्या रहे है यहने स्टैबल भी नहीं रहे हैं उससे भी रीचा है और उसके एकान्ट एकाउंट डेफिस सब्सक्राइब करें दोनों के तराजी पर हम संतुलब नहीं कर पार है और उसका भूल खारा है हमारी लीट के लोग कहते हैं आप लिए नहीं नहीं आरे क्यों यह कोई भी व्यक्ति हिंदुस्तान के अंदर धन तब लगाता है जब उसको कि अपने पुंटी की सिकूरीटी मैंसिश्व सब्सक्राइब लगे खांव इतना लगता जो मुझे प्रॉफिट मिलेगा मुझे आप की इसक्वर्ण की अनुभूती हो जिए एशेंट मिलेगा इसंगल बिंडो मुझे जेंस मिलेगा तो दो भी करेगा लेकिन अगर पाली से पाली से तो दुनिया में कितनी उसकी आवश्यक्ता होगी लेकिन वह हिंदुस्तान के तरफ मोहने ते पेगा है और हमारे यहां और अगर हम मैंनुपाइटिरी सेक्टर में दुर्बल होते चले जा रहे हैं और तब हम दागर की व्याकर इंपूर्ट करते हैं एक्सपोर्ट करने के जर्वा जबंद हो जाते हैं और सिक्सिती और मुड़क्ति करी जाते हैं कि मुट्र हम स्टॉक मार्केट इस दिनिया से जुड़े भी लोग हैं अगर हम तीन चीजों को कि बैलेंस रुट से आगे नवढ़ाए सका तो मैं मानता हूं कि कि किसी भी इंवेस्टर का विस्वास कभी भी नहीं रहे हैं अब आप देखिए आज हमारा ट्रांजिक्शिक कि जो होता है मैं समझता हूं मुझे जो बताया गया 15 और 20 परसंट के बीच में आगया है और उसमें भी फुचरिस्टिक वाली संगया ज्यादा है रियल ट्रांजिक्शन के संगया बढ़ती कम होती चलिए रियल ट्रांजिक्शन इसलिए नहीं हो रहा है कि इस्वा कांफर कि एक तो रिटेर का श्यादा है दूसरा इंस्टिटूशन इंवेस्टमेंट है अब तीसरा एफाइया का है कि तीनों का इक्वल बैलेंस होना चाहिए आज मुत्रों अगर एफाइया का स्वेर बढ़ गया और दुनिया का कोई देश जस्क्रिवाज अपना इंट्रेस्ट बढ़ा दें और अचानक एफाइया एक समसे बहुत बड़ी एमांग चरी जाए तो पूरा स्वांग पार्गेट नीचे गेज़ आगा और उसके कारण सामान ने मांगी सामान ने मांगी को कोई फरोसा आगा है मित्रा आज शिदमर की कहते हैं कि वे लोग सोना ना करेंगे लेकिन लोग सोना खरिदने के लिए मजबूर क्यों है मुझे मालूम हमारे यहां बुजराप मैं कि स्टॉद मार्गेट में इंविस्ट करना है यह आम यह क्यों होगा तो भी वो सुबह शाम देखता है स्टॉद मार्गेट के क्या हाल है हमारी यहां एक अख़बार को सिर उसको भरोसा नहीं कि उसको जो को प्रष्ब करना है तो तरह उसके मार्द दो रास्ते बचनता है हिए रिएलेश्ट के टाला या तो गोल्ड में इंटालने के लिए million glass load million के पास एक लाग करोड रुप्यों का गोल्ड इस देश में एक साथ और बताए जाता है कि हाँ देश में अठारा लाग करोड रुप्यों का गोल्ड आज हिंदुस्तान के अंदर कड़ा हुआ है कि अगर यह स्थिती रही तो हमारी आर्थी दोनस्ता कैसी चलेगी और यह कौन हो रहा है क्योंकि व्यक्ति को यह की जगां पर उसको सिकुर्टी लगती है यहां लेकर के रखो ज्यादा पैसे मिले नहीं मिले लेकिन पैसे बच जाएगा यहां तो उसको लगता है रिए रस् हुआ कि कि टॉमिनेट करने कि अर्ज ब्लैक मनी की इतने मिलेट कर रहे हो पैर वली चंती हो तो स्वाबारी ज्टी नोगों को रिएला स्टित में आखक रहा है और जिनियन आगे अगर रिया एस्टेट में जाना कहता हैं एंट्रम एंटर पारा है कोई गटने की है इसे विश्य चॉर्टर को देश पर चलाये गया है जिसके कारण देश का पूरा अंफ़त पंत्रा आज स्रित्यों को विडाब आगा लागा जाए है है माणियों कि हमारे देश की और पुरे एशिया हमें एशिया की विशह सब्सक्राइं करें नहीं है इसशें और भारत ब्रचक्राण और बचस उसे गरीब महिला होगी गरीब परिवार होगी लेकिन को बचाने भी कोशिस करेंगी मित्रों ये शेविंग करने स्वाब उसको वह पहले स्टॉप मार्गेट है अंदर इंवेस्ट करता था उसके चाहर हमारी एकोनोमी को एक बहुत बढ़ा पूश मिलता था ग्राविंग को नहीं है जिमीं में पासा नहीं लगा सकता है वो दस रूप्री के बिस रूप्री के पाश शेर दस है रेनी की कोशिश करता है क्यों उसके बाद उत्रहें कैसे लेकिन महंगाई के तावन मिलत मां लोडर मिलकांस अपना घर चलाना ही दिक्कत हो गया है सेविंग खतम हो अगर ये सिथी बनी रही तो आज हमारा पूरी फानेंसर सिथी और दुर्दश्या की वर्चे दिए अब देखें इंपोर्ट ये तो हम समझ रखने हैं चलो भाई नेच्टर विसोर्सित में हमारी कुछ सिमा है हो लिए हमको पैट्रोलियम और गास डीजल इसके लाहत को लेना पढ़े हैं देकिन क्या कारण है कि एलेक्ट्रोनिक गूर्स मोबाई फोर अर्बो खर्बारुपयों का इंपोर्ट हमारा बढ़ता चला रहा है क्या हमारा देश है मोबाई फोर्ण में बेनिफक्टरिंग में बहुत बढ़ा जम नहीं लगा सकता है हम हमारे उख्ंट को पंदे का रास्ता ने को सकते हैं हमें मालू मैं है इलेक्ट्रोनिक इूर्स का बहुत पड़ा मreckट है और ऐने रिक्ट्रोनिक घूड का मैनिक्ट्री कोई बहुत बहुत ऑब समाश को खर्कार की टेकट्न के Walmart ऻेह कर लादे लेकिन उसको तने बल्न एंŋ और उसके खाराँ हिंदुस्तान में जब तीन सेक्र हैं सब्सेदान इंपोर्ट करने में उसमें एक शेत्र हैं इलेक्रानिक पूर्श का हाँ कोई मेडिकल इफिग्मेंट के लिए कोई बड़ी एक्स्टावड़निस चीज आती है लेकिन फूर्टी ही हमारे हाँ अपना अपना नहीं बढ़ पागा है हम यहां करके एसंबल को हैं मैं अगर हमारे देश ने योधना मद्व भए हम दस साल के अंदर इस सेक्टम के अंदर इंकोर्ट करने की स्थिति मन रखले में हम वालिक्पे 11 में अफॉड़की मटियक्ट प्रोवाइड करेंगे संफीशन गटियर्ड करेंगे उधे मिस प्रवाइब क सदिति को हमारी नीजियों की कम्रों के हाल रखत्म हो नियुकल कि अगर हमें दुनिया के सामने हैं हमारे लोगों को उत्पादम के खेत्रा में जड़वाएं तो उसके लिए क्या चाहिए आज देखिए हिंगुस्तान में बीस हजार से ज्यादा मेगा हो बिजली के राखाने बंद पड़े कोई देश ऐसा देखा आपने कि जिसके पास कोईले की खदान है जिसके पास अंदेरा है लोगों को बिजली चाहिए बिजली के ग्राखत मोजूद है और जिसके पास बिजली पाइदा करने अगर इस चीज़ों पर छोटी चीज़ों कोई जोगत नहीं सामान ने चीज़े अगर उस पर भी हमने बल दिया होता तो मैं नहीं मांता हूं कि देश आज इतने बड़े आर्थिक संकट पर बुजब्दा और ऐसा नहीं है किसके रास्ते नहीं है अकल जी के समय की इंडिये सरकार के कारकाल के हुँ ठीड़ देख ले हैं सीना तान करके कोई भी कह सकता है मित्र अंदिनों तो भारत ने निकुलेट टेस्ट किया थे पूरे विश्वने शंक्षों लगा थे देश आर्थिक संकट के अंदर ससा हुआ ठीड़ था एंसे विकट कांग भी अतल जी के अंदेट्व को में हंधुस्तान के एंडिया और हो भी पार्टन चोबिस पार्ट के एक साथ सरकार चला थे एक पार्टी के सरकार है उसके बांद भी न महंगाए बढ़ने दीजी न इंपोर्ट बढ़ने दिया था एक्सपोर वो 30% से भी कामा हो गया है आज वो 30% से भी काम हो गया है को भी प्राइमेटर लेनी थे भारत की इकार्ट में 21 सदी की विकांस रापां के सप्मों की मजबूत नहीं अटल जी ने अपकर शासन काम में रखी थी लेकिन देखते ही देखते पिछले नव साल में जो रखा था वो भी खतन हो गया और नया किस अर्जित नहीं हुआ उपर से नए बोज और नए संकर वारे देश पर आते हैं आप उसी के खारा है इसी के खारा आज हम संकर से गुजर रहे हैं आपका तो पूरा मार्केट पहले जो इन्वेस्टल था वो सुबह जब स्टॉक मार्केट हो आपके उपर निचे होते हैं यह यह पहली बार होगा है और इसलिए इस चिंता के अवस्ता में कि देश आपको इश्वास के साफ कैसे आगे बढ़ें कि वालिसी प्रावलिशिष्णा से देश भार कैसे आए प्रदान मत्री ने कहा था पैसे भेड़ पर नहीं उटते हैं इपिक और प्रावलिश्टा में पैसे फेल पर उगती हो या नौ कर पर करते हो कि हम गुघ्रा चों की समझा सभ है हम मांते हैं पैसे छेत में भी पैसे मद्जूर के पसीने से भी हुँग सकते हैं आवे सेटा है सबीन देखने करके तरके एक मद्जूर फेक्टरी में मानत करता है वो पैसे होगाता है और तभी तो देश की तीज़े भरती हैं और तभी तो देश चलता है। यह जो इन्दिनाशा का माहूल है उससे देश को भाव लाया जा सकता है। मित्रो गुजराद एक्स्पिरियंसे मैं कहता हूं कि इन्दिनाशा की गर्द में डूब रहने का कोई काव नहीं है। जब मैं पहरी बार मृत्यमंत्री के रूप में आया। मैरे या वेवेट्टीजीट 6,700 कोई डुपे दिया। आज मित्रो वो प्रफिट करती हैं और हम 24 गंटे बिज्री दीतें। कि अगर सही देशा मनें रेकिया जाए एक एक देश की सामाने मांवी कोई शक्ति को भी अपर ध्रोसा करके नेरे किया जाए देश की स्थिती बहुत बदल सकती है और मैं बहुत आशावाज इंसान हुआ में इतना वाख देश इतना सामर्द है दुनिया ने शीना तांगों के ख़ड़ा होने का सामर्द है इस देश में बारा स्वाव ठाल की गुलानी के बाद भी जो देश सर्पनस था वो देश आज करदेदार क्यों बन गया इसके जवाबों होच सकते हैं उसके उपाजी भी भोच सकते हैं उस विश्वास को लेकर के आगे बड़े मैं फिर एक बार सुभाजी का बहुत आवारी हूँ कि आपके दी जाने का मुझे हो अवसर मिला बहुत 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 दन्वा